अच्छा जी, इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे pathology का एक टॉपिक, वो है क्रॉन डिजीज़, ठीक है। crohnsdisease बेसिकली एक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है, ठीक है। लास्ट लेक्चर में हमने जो सा inflammatoryboweldisease के जो फर्स्ट एक डिजीज़ आ रही थी अल्सरेटिव कोलाइटिस, उसको डिस्कस किया था, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे inflammatoryboweldisease के जो सेकंड डिजीज़ है, ठीक है, crohnsdisease, उसको हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, अब क्रॉन डिजीज़ बेसिकली क्या है? क्रॉन डिजीज़ एक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है, ठीक है। क्या है? इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है। इसमें जो सा मोस्टली इन्वॉल्व होता है पार्ट्स, वो है इलियम और कॉलन का, ठीक है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में क्या था? कॉलन की इन्फ्लामेशन हो रही थी, ठीक है, मेजर पार्ट कॉलन था, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, इलियम और कॉलन जो है ना वो पार्ट्स इन्वॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। और समटाइम्स क्या होता है कि रेक्टम भी इन्वॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो क्या है, crohnsdisease में इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है, इसमें जो पार्ट्स इन्वॉल्व होंगे वो है इलियम और कॉलन के, ठीक है। और समटाइम्स जो से है वो रेक्टम भी इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम देखते हैं इसकी डिस्ट्रीब्यूशन। अब डिस्ट्रीब्यूशन जो सी है क्रॉन डिजीज़ में बेसिकली इसमें क्या होता है, स्किप्ड लेजन्स देखे जाते हैं, ठीक है। क्या है, skipped lesions are found, skipped lesions देखे जाते हैं। जो अल्सरेटिव कोलाइटिस था, ठीक है, उसमें हमने देखा था कि स्किप्ड लेजन्स नहीं थे, ठीक है। लेकिन क्रॉन डिजीज़ में बेसिकली क्या है, स्किप्ड लेजन्स जो है ना वो देखे जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है, स्टिचर्स होते हैं इसमें, ठीक है। स्टिचर्स बेसिकली क्या होते हैं कि ये इस तरह के मतलब कि एक लंबी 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 लाइंस होंगी, ठीक है। तो उसको बाइंड करने के लिए जो सी एक नोट टाइप जो सी चीज़ यूज़ होती है, ठीक है, उसको हम कहते हैं स्टिचर्स, ठीक है। तो क्या है, in Crohn disease stitches are present, ठीक है, स्टिचर्स देखे जाते हैं इसमें, ठीक है। पहली बात क्या है कि इसमें स्किप्ड लेजन्स होती हैं और दूसरी क्या है कि इसमें स्टिचर्स देखे जाते हैं, ठीक है। अच्छा जी, थर्ड नंबर पे जो चीज़ आती है वो है कि बाउल वॉल, ठीक है। इसकी वॉल बेसिकली क्या होती है, थिक होती है, ठीक है। बाउल वॉल अपीयरेंस जो सी है वो किस तरह की होगी क्रॉन डिजीज़ में, वो होगी थिक होगी, ठीक है। और इन्फ्लामेशन जो सी है वो कहाँ पे लिमिटेड रहेगी, ट्रांसम्यूकोजल, ठीक है। अब हमने देखा था कि जो सी अल्सरेटिव कोलाइटिस है, ठीक है, उसमें क्या था, म्यूकोजा और सुपरफिशियल म्यूकोजा तक लिमिटेड थी इन्फ्लामेशन, ठीक है। और इसमें क्या है, इन्फ्लामेशन is transmural, ठीक है, मतलब कि ट्रांसम्यूरल रहेगी इसमें इन्फ्लामेशन, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा सूडोपॉलिप्स जो से हैं वो मॉडरेट होंगे, ठीक है। तो सूडोपॉलिप्स देखे जाते हैं। सूडोपॉलिप्स बेसिकली क्या थे कि स्मॉल एलिवेशंस थी, ठीक है, म्यूकोजल स्मॉल एलिवेशंस थी, ठीक है, उसको हम सूडोपॉलिप्स कहते हैं। तो क्रॉन डिजीज़ में भी बेसिकली सूडोपॉलिप्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है।
इसके अलावा इसमें क्या और चीज़ देखी जाती है, फाइब्रोसिस, ठीक है। फाइब्रोसिस जो है ना वो मार्क्ड होते हैं, ठीक है, in this the fibrosis are marked, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो होती है ulcers, ulcers basically Crohn disease में होते हैं, वो डीप होते हैं, ठीक है, और नाइफ लाइक लुक देंगे, ठीक है। जो हमने देखा था अल्सरेटिव कोलाइटिस में, वो हमने कहा था कि उसमें जो अल्सर्स होते हैं वो ब्रॉड बेस्ड होते हैं, ठीक है, जो अलाइंड होते हैं अलोंग the long axis, ठीक है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में क्या था कि जो अल्सर्स थे वो थे ब्रॉड बेस्ड थे, ठीक है, लेकिन crohnsdisease में बेसिकली क्या है कि जो अल्सर्स होंगे वो डीप होंगे, ठीक है, और नाइफ लाइक लुक देते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा और क्या होता है इसमें कि लिम्फोटिक रिएक्शंस होते हैं, ठीक है। लिम्फोटिक रिएक्शंस भी इसमें जो है ना वो देखने को मिलते हैं crohnsdisease के अंदर। तो हमने क्या क्या चीज़ देख ली कि crohnsdisease में बॉल वाल अपीयरेंस किस तरह होगी, वो थिक होगी, ठीक है, इन्फ्लामेशन वो ट्रांसम्यूरल होगी, ठीक है, सूडोपॉलिप्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, फाइब्रोसिस जो है वो मार्क्ड होंगे, ठीक है, अल्सर्स जो से हैं वो डीप और नाइफ लाइक लुक देंगे, ठीक है, और इसके अलावा क्या है कि लिम्फोटिक रिएक्शंस जो से हैं वो देखे जाते हैं इसमें, ठीक है। अच्छा जी, हमने देखा था कि अल्सरेटिव कोलाइटिस में toxicmegacolon प्रेजेंट था, ठीक है। अब toxicmegacolon बेसिकली था क्या कि जब इन्फ्लामेशन जो सी है वो मस्कुलरिस प्रोप्रिया को डैमेज करना शुरू कर दे, ठीक है, और न्यूरोमस्कुलर फंक्शंस को जो है वो डिस्टर्ब करना शुरू कर दे, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं toxicmegacolon, ठीक है। तो toxicmegacolon क्या था कि जब इन्फ्लामेशन जो है वो मस्कुलरिस प्रोप्रिया को डैमेज कर दे और न्यूरोमस्कुलर फंक्शंस को जो है वो डिस्टर्ब करना शुरू कर दे, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं toxicmegacolon, ठीक है। तो ये प्रेजेंट था अल्सरेटिव कोलाइटिस के अंदर, ठीक है, लेकिन crohnsdisease में बेसिकली toxicmegacolon जो है वो प्रेजेंट नहीं होते, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि crohnsdisease में जो इन्फ्लामेशन है वो मस्कुलरिस प्रोप्रिया को डैमेज नहीं करेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो न्यूरोमस्कुलर फंक्शंस को डिस्टर्ब कर रही थी इन्फ्लामेशन वो भी नहीं होगा, ठीक है। तो क्या हुआ कि toxicmegacolon जो है वो crohnsdisease में प्रेजेंट नहीं होते। अच्छा, इसके अलावा ग्रैनुलोमास जो से हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, और फिस्ट्यूला जो से हैं वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो क्या क्या हमने देखा, टॉक्सिक मेगाकोलोन्स वो एब्सेंट हो गए, ग्रैनुलोमाटोस जो से हैं वो प्रेजेंट हो गए और फिस्ट्यूला जो से हैं वो प्रेजेंट होंगे। अच्छा जी, अब हम देखते हैं क्लिनिकल फाइंडिंग्स क्या है crohnsdisease की, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि लोअर एब्डोमिनल पेन होगी, ठीक है। इसके अलावा क्या होगा कि पेरिनियल फिस्ट्यूलाज are present, ठीक है, फिस्ट्यूलाज जो है ना वो प्रेजेंट होंगे, ठीक है। और इसके अलावा क्या होगा, लोअर एब्डोमिनल पेन जो है ना वो होगी, ठीक है। तो ये थी क्लिनिकल फाइंडिंग्स। इसके अलावा हम देखते हैं अब ट्रीटमेंट, ठीक है, कि ट्रीटमेंट में हम क्या कर सकते हैं।
जो ट्रीटमेंट है, ठीक है, उसमें हम कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दे सकते हैं, ठीक है, एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग्स दे सकते हैं, ठीक है, non steroid anti inflammatory drugs दे सकते हैं हम, ठीक है, सर्जरी कर सकते हैं, ठीक है, या फिर जो सा है वो डिजीज़ का जो पोर्शन अफेक्टेड है, ठीक है, उसको रिमूव कर देंगे। तो क्या होगा कि ट्रीटमेंट में कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स देंगे, non steroid anti inflammatory drugs दे देंगे, सर्जरी कर सकते हैं। इसके अलावा क्या होगा कि जो डिजीज़ का पोर्शन अफेक्टेड है, ठीक है, उसको रिमूव कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या था ट्रीटमेंट। तो ये हमने डिस्कस किया इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज़ के crohnsdisease, जिसमें क्या था कि इन्फ्लामेटरी डिजीज़ होता है और मोस्टली जो पार्ट्स इन्वॉल्व होते हैं वो इलियम और कॉलन है, ठीक है। इसके अलावा क्या था कि रेक्टम जो है वो समटाइम्स इन्वॉल्व होगा। डिस्ट्रीब्यूशन इसकी देखी तो इसमें जो है ना वो स्किप्ड लेजन्स जो है ना वो देखने को मिलती हैं, ठीक है। इसके अलावा जो स्टिचर्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। जो बाउल वाल अपीयरेंस होती है, ठीक है, वो जो है वो थिक होगी। इन्फ्लामेशन जो सी है वो ट्रांसम्यूरल होगी। सूडोपॉलिप्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। उसके अलावा फाइब्रोसिस होती है और अल्सर जो से है वो डीप होते हैं और नाइफ लाइक लुक देंगे, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है कि लिम्फोटिक रिएक्शन जो से हैं वो होते हैं, इसमें मार्क्ड होते हैं। इसके अलावा toxicmegacolon जो है वो एब्सेंट होता है, ठीक है, वो होगा प्रेजेंट होगा अल्सरेटिव कोलाइटिस में, ठीक है। और इसके अलावा जो है ग्रैनुलोमास जो है वो प्रेजेंट होते हैं, इसमें फिस्ट्यूला जो है वो प्रेजेंट होते हैं। क्लिनिकल फाइंडिंग्स देखें तो क्लिनिकल फाइंडिंग्स में आ जाता है लोअर एब्डोमिनल पेन और इसके अलावा जो फिस्ट्यूला है, ठीक है, वो प्रेजेंट होता है। अगर ट्रीटमेंट देखें तो ट्रीटमेंट में आ जाता है कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स दे सकते हैं, non steroidal anti inflammatory drugs दे सकते हैं, सर्जरी कर सकते हैं, या फिर जो सा पार्ट अफेक्टेड है, ठीक है, डिजीज़ से जो सा पोर्शन अफेक्टेड है उसको हम रिमूव कर देंगे, ठीक है। तो ये था बेसिकली inflammatory boweldisease का जो सेकंड पार्ट था, crohnsdisease.